नमस्कार बोलता बिहार नियूज मीडिया में आपका स्वागत है पटना से भारत प्रगती पार्टी के सनलक्षक रभी कुमार यादव देंगे समर्थन CTAT, BTAT अभ्यार्थी 13 दिसंबर को गर्दनी बाग से चल कर बिहार बिधान सभा घेराव किया जाएगा बिहार के बिभिन जीला में CTAT, BTAT अभ्यार्थी के दोरा बिहार बिधान सभा का घेराव कर आज़न किया जाएगा 13 दिसंबर को CTAT बिटे च्छात्रों का बिहार बिधान सभा घेराव है जिसको लेकर हम तमाम हमारे कार्ज करता भारत परगती पार्टी के कार्ज करता च्छात्रों के समर्थन में बिहार बिधान सभा घेराव का भारत परगती पार्टी समर्थन कर रहा है और बिहार के जितने भी कार्ज करता हैं तमाम कार्ज करता च्छात्रों के साथ 13 दिसंबर को धरना प्रदर्शन में और विहार विधान सभा घेराव में छात्रों के लिए छात्रों के अधिकार के लिए सामिल होंगे और मैं भी उस धरना प्रदर्शन और विहार विधान सभा के घेराव में सामिल होने का काम करेंगे और बिहार के मान्य मुख मंतरी नितीश कुमार जी जो सोय हुए हैं इनको जगाने का काम तेरे थारी को किया जाएगा इसलिए हम बिहार के जितने भी छात्र हैं तमाम लोग को कहना चाहते हैं कि अधिक से अधिक संख्या में पटना पहुच कर और अपना अधिकार को विहार के मानने मुख मंतिर तक पहुचाने का काम करें और भारत परगती पार्टी आपके हर दुख सुख में साथ है और छात्रों के हित के लिए भारत परगती पार्टी संघर्स करने के लिए तयार है और कल भारत परगती पाटी सीटेट बीचे छात्रों को समर्थन देगा मैं रवी कुमार यादव भारत परगती पाटी के संदक्षा